अज़े यह समस्या बड़ी जटिल है अगर आज भी देखो तो सिक्षा ने ऐसा कमाल किया है कि हमारी बहुत धिक प्रतिवाएं बढ़ गई हैं हम बहुत धिक इस तरपर बहुत प्रतिवावान हो गएं इंटेलिजेंट हो गएं लेकिन समस्या यह है कि संतुलन बिगड़ ग समझते तो हम सही है अज़े जब कोई बात सही समझ में आती तो सिर हिलता है कि नहीं जब कोई कहते बात ठीक है तो ऐसे है हाँ ठीक है मतलब सिर सुईकार करता है कि बात ठीक है पर बाहर से सिर सुईकार करता है भीतर बैठा है मन वो कहता तुम कितनी सिर हिलाओ मानना तो ह हमें हैं, समझ्या असल में समझ की नहीं है, आज कौन ऐसा जो समझता नहों, आज चलो हमेशा से लोग समझते रहे हैं, आज चलो आपके एक उदारन दो, हित अनित पस उपक्षी हो जाना, पस उपक्षी भी समझते हैं, आप किसी कुत्य को रोटी डालो, चाहे पालतू हो चाहे फालतू, प्रियोक करके देखना, गाउं में प्राया यह दर्श से दिखाई देता है, जैसे ही आप कुत्य को रोटी डालते हो, तो कुत्ता ऐसे ही रोटी नहीं खाता, पहले रोटी की तरफ देखेगा, फिर रोटी देने वाले की तरफ देखेगा, फिर दो पाउं से खड़ा हो जाएगा, फिर बैठेगा, फिर पूछे लाएगा, वो अपनी तरह से धन्यवाद देता है, पूछे लाएगा, रोटी देने वाले की, करतगेता के भाव से देखता है, फिर एक पाउं पर रोटी रखेगा, दूसरे से दवाएगा, फिर तोड़ कर खाएगा, और रोटी जहां डालोगे वहीं खाएगा, अज़ा, वही कुत्ता, वही रोटी, अगर चुराए तो वह नहीं खाएगा जहां चुराई है उसने, कभी भी देख लेना, आप रोटी डालोगे तो वहीं खाएगा जहां आपने रोटी डाली है, और रोटी अगर चुराएगा तो दुम हिलाएगा नहीं, दुम दबाएगा, और तीन मकानवाद किसी गली में छिपकर खाएगा, क्य अब ही सही गलत जानता है, क्या हम सही गलत नहीं जानते हैं, और अगर नहीं जानते तो समझाते क्यों हैं एक दूसरे को, समझते तो हम सही हैं, और सबसे बड़ी विडमना यह है, कि समझ हमारी जितनी सही होती चली जा रही है, जिंदगी उतनी ही गलत होती चली जा रही ह देखो एक बात याद आ गई भगवान श्री कृष्ट ने दुरियोधन से कहा कि पांडव संतोसी हैं पांच गाउं देदे दुरियोधन ने का सूची अग्रम नेवदास स्यामी बिना युद्धेन केशव सूची नौक के बराबर जमीन भी बिना युद्ध के नहीं दूँगा भगवान श्री कृष्ट ने कहा यह धर्म है दुरियोधन बुला मैं कब कहता हूं कि यह धर्म है मैं तो कह रहा हूं आधर्म है तो जानकर अधर्म क्यों कर रहे हो का विडमना यही है जाना मी धर्मम नचमे प्रवर्ती और जाना मी अधर्मम नचमे निब्रती केना पी देवे ने हर्दी स्थिते ने यह था नियुक्तोस मी तथा करो मी मैं जानता हूं कि धर्म क्या है पर उसमें मेरी प्रवर्ती नहीं है और मैं जानता हूं कि धर्म क्या है कही है वो हम सब के लिए प्रेरणा दाई है कौन नहीं जानता कि ये काम गलत है फिर करता क्यों है बिवश है किससे बिवश है दुर्योधन को भगवान स्री किष्ण ने उत्तर नहीं दिया अर्जुन को उत्तर दिया गीता ने और यही का कि प्रतेग प्रानी अपनी प्रकृति से परवश होकर कर्म करता बिवश है प्रकृति मानद सुभाव हम अपने सुभाव से मजबूर हैं समझ तो ठीक है समझने वाले भी ठीक हैं, समझने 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 वा इसलिए वे बोल कर तो नहीं बता पाते थे लेकिन जिंदगी सही जीते थे और ऐसे भी हम लोग हैं जो बोल कर तो सही बताते हैं पर दीक्षा के अभाव में जिंदगी सही जी नहीं पाते हैं सुभाव जब बदलेगा कवीरा यह मन मलिन हैं धोए नचूटे रंग कै छूटे हरी नामसों कै संतन के संग सुभाव जब बदलेगा तब केवल एक उपाए हैं जहां सिर और उर एक हो जाएं, ज़ा सिक्षा और दीक्षा एक हो जाएं जहां समझ और सुभाव एक हो जाएं तो जिन्द की धन्य हो जाती है वही जीवन का सुन्दर कान में है